नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रंखला में आज सुनेंगे म्रदुला गर्ग जी की कहानी मौत में मदद लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानिया आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और पड़्चितों में शेयर भी करें बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें मृदुला जी की कहानिया ऐसी हैं कि पाठाक अपने जीवन और व्यक्तितों से नितांत भिन अब तक अंजान चेहरों को देख पहले यकीन नहीं करता जुंज लाता है, पर आखिरकार रोमांचित होकर कहानी कई बार पढ़ जाता है तो आए सुनते हैं उनकी सुप्रसिद कहानी मौत में मदद तीन दिन से बुद्धन का पता नहीं है, आज 28 तारीक हो चली और अगली दो को इतनी बड़ी पार्टी है, 40-50 लोगों की आने वाले सभी बड़े लोग हैं दुर्गापुरी स्टील मिल के जनरल मैनेजर, रेलवे के बड़े अफसर, नामी गिरामी वकील और डॉक्टर एक हफ्ता पहले बुद्धन को ताकीत कर दी थी, कि पूरे बगीचे की अच्छी तरह सफाई करके घास तर्टीब से काट दे समझा दिया था कि सब काम दो तारीक से पहले हो जाना चाहिए और ये जनाब हैं कि तीन दिन से गायब हैं इन लोगों पर भरोसा करना बेवकूपी है वह सोच रही थी कि नौकर ने आकर कहा, बुद्धन आया है अब आया है, वह बुद्ध आई शाम की छे भजने को आये, अब क्या खाक काम होगा बात क्या है बुद्धन, इतने दिन कहां थे कहते कहते वह बाहर निकली तो पाया, बुद्धन अपनी कह रहा है छेले भिशोण असुस्त, टाका दाव मा क्या हुआ लड़के को, उसने पूचा बुद्धन का लड़का बीमार है, उसे रुपए चाहिए बीमारी ठीक क्या है, बुद्धन खुद नहीं जानता तो उसे कैसे समझा सकता है पर जो है, है भीशोण और रुपए मांगने वाली रुपए, वही परिशानी का विशय है यो हर महीने 150 रुपए वह किसी विशेश परिस्थिती के लिए अंत तक बचाई रखती है पर इस महीने विशेश परिस्थिती होकर गुजर चुकी है मिसेज अगरवाल कोटा से कुछ डोरिया की साडिया लेकर आई थी और पीछे पढ़ गई कि एक वहले ले साडिया थी सुन्दर और मिसेज अगरवाल से यह कहना कठिन था कि इस माह नहीं हो सकेगा वैसे ही वह हर दम अपनी साडियों की शान मारती रहती थी शान्ची कहीं की उसके पास 20-1 रुपए पड़े होंगे पर वे सबजी भाजी के लिए चाहिए क्या करे अनिल से मांगे असंभव इस बार बजट बनाते वक्त दोनों में काफी खटपट हो गई थी उसने पूरे जोर के साथ कह दिया था कि इस बार महीने के बीच रुपियों की हर्गिस जरूरत नहीं पड़ेगी फिर अनिल जिस्तिस को उधार देने की उसकी आदत से खुश भी तो नहीं है देखो भाई उसने बुद्धन से कहा इस वक्त मेरे पास रुपए नहीं है छेलेर भीशोड व्यथा जमीन पर बैठे बैठे उसने एक बार फिर दोरा दिया कब से बीमार है उसने पूछा छोशाद दिनेर उसके स्वर में अन्यमनस्कता का ऐसा भाव था कि यह जानते हुए कि इस जन्मजात उदासीन्ता के सहारे ही वह कठिन परिस्थितियों में जीवित रह सकता है वह खीज उठी बोली तो इतने दिन कहां मर गए थे छे दिन पहले कहते मिसेज अगरवाल से साड़ी खरीदे चार दिन हुए थे उससे पहले उसके पास रुपए थे बुद्धन चुपचाप सूनी निगाहों से सामने देखता बैठा रहा वह अपनी कह चुका आगे जो हो विधी से लड़ने का काम उसका नहीं है निश्क्री एक स्विकृति के इस भाव ने उसे और खिजा दिया कहा ना इस वक्त रुपए नहीं है उसने कहा वह वैसे ही चुपचाप बैठा रहा अजीब आदमी है यहां कोई खान खुद रही है जो मांगते ही रुपए हाजिर हो जाएंगे जरा पहले नहीं कह सकते तुम लोग उसका स्वर और सक्त हो आया अब बैठे क्या हो जाओ वह उठा ऐसे जैसे बिखाराय अंगों को समेट कर इंसान की आकरिती दे रहा हो वह समझ गई वह कुछ नहीं कहेगा लड़के को किस्मत के भरोसे छोड़ जंगल में लकडी काटने चला जाएगा और रात उतनी देरी करके घर लोटेगा जितनी रोज करता है अच्छी मुसीबत है वह बुदबुदाई फिर बोली अब ठहरो जरा चल कहां दिये देखती हूं कुछ हो सका तू वह भीतर मुड़ गई क्या मुसीबत गले पड़ गई यह भी नहीं कह सकती कहीं और से रुपए ले ले वह काम सिर्फ उसके अहां करता है असल में वह दुरगापुर स्टील मिल के अपसरों की कालोनी के आगे फैले जंगल से लकडी काट कर गुजारा करता रहा है करीब तीन महीने पहले अपने बगीचे में काम करवाने उसने बुलवा भेजा था तब से दो घंटे रोज काम करके 20 रुपए माहवार ले जाता है उसने आसपास के घरों में भी उसे काम देलवाने का प्रेद्न किया था पर कोई एक अंजान सिखतर किस्म के आदमी को रखने को तयार नहीं हुआ था सबका एक ही उत्तर था इन लोगों का क्या भरोसा नए आदमी को माली का काम सिखाते अपना माथा खराब हो जाएगा ना बाबा ना हमसे नहीं होगा लगता है वह बुड़ बुड़ाई इस पूरे शहर में मैं ही एक बेवकूफ बसती हूँ मुह में सिगरेट दबाए ड्राइंग रूम में बैठा अनिल कोई किताब देख रहा था वह अंदर आई तो बोला आज इतवार के दिन कहां कटी कटी गोम रही हो आओ बैठो न सुनो उसने एकदम कहा मुझे कुछ रुपए चाहिए अनिल बड़ी अदा से मुस्कराया यानि बजट फिर फेल वह तिल मिला कर रह गई मुझे अपने लिए नहीं चाहिए बुद्धन का लड़का बिमार है उसी को देने है महीने की 28 तारीक को रुपए वह भी मेरे पास मजाग छोड़ो उसने ज़ला कर कहा तीसेख हो तो दे दो एडवांस तो ले चुका होगा हाँ कहना पड़ा तुम्हें कैसे मालूम उसका बच्चा सचमुच बीमार है कह जो रहा है कहने की भली चलाई इन लोगों का कोई भरोसा है तुम तो ऐसे ही सब पर शक करते हो और तुम हो कि चाहे जो बना ले वाह वाह क्या वह था नहीं एक छोकरा मोची का ठीक है रहने दो उसने अनिल को बीच में रोग दिया जानती थी वह क्या कहने जा रहा है जब से उस मोची के लड़के का किस्सा हुआ है उसे ऐसे ही लजजित होना पड़ता है ग्यारह बारा साल का प्यारा सा लड़का था बाप था नहीं और मा थी रोगी जूते गाट कर अपना और मा का पोशन करता था सो कभी मिलते थे कभी नहीं करुणा से भर कर उसने एक महीने तक उसे खाना खिलाया था और घर के तमाम फटे और बिन फटे जूतों की मरमत करवा डाली थी जब तब दवा के लिए पैसे दिये सो अलग फिर एक दिन वह जूआ खेलते पकड़ा गया ठर्रा भी कसकर चड़ाय था बाद में पता चला कि रोगी या निरोगी उसकी कैसी भी मा नहीं है तो मना कर देती हूँ उसने पुरानी बात को अलग करके कहा पर वहां से हटी नहीं, खड़ी रही अनिल ने नजरे किताब पर जमाते हुए कहा सचमुच बीमार है तो सरकारी अस्पताल किस लिए है वहां देख भाल, क्यों नहीं होगी एक की नहीं हुई तो यह मतलब थोड़ा ही हो गया कि किसी की नहीं होगी अकबारों में हर बात बढ़ा चड़ा कर कही जाती है हो सकता है फ्लू हो उसने अपने को समझाते हुए कहा और क्या अनिल ने फोरण अनमोधन कर दिया आजकल फैल भी कितना रहा है तो एस्परिन दे देती हूँ हाँ हाँ अनिल ने बिन ध्यान दिये कहा वह तब तक दोबारा किताब पढ़ने में मगन हो गया था बेडरूम में जाकर उसने दवा की अलमारी में से चार गोलिया एस्परिन चार ओरिसुल की निकाली और कुछ लजजित भाव से पर्स खोल कर साथ रुपए भी पहले पाँच फिर कुछ हिचक कर दो और उन्हें लेकर बरामदे में बैठे बुद्धन तक जाते जाते वह महसूस कर रही थी कि वह बहुत बचकानी और सीधी किस्म की औरत है उसने जल्दी से गोलिया और रुपए बुद्धन को थमा दिये और वापस मुड़ गई पीछे से आ रही उसकी चिरोन जीव हो मा की आवाज को उसने जान बुझ कर अंसुना कर दिया उसे लग रहा था वह किसी नाटक के अती नाटकी ये द्रिश्च में भाग लेकर हटी है आज दुरगापुर क्लब में पार्टी है शाम को उसके लिए तयार होते हुए उसने ड्रेसिंग टेबिल के गोल दरपण में अपनी प्रतिचाया देखी तो मुस्करा उठी वह मिसेज अगरवाल से खरीदी कोटा डोरिया की नई साड़ी पहने है शुब्र श्वेत साड़ी पर फिरोजी बॉडर गले में सफेद मोतियों की माला कानों में एक एक बड़ा श्वेत मोती गोल फिरोजी बिंदी बाहर बादल और हलकी बूंदा बांदी मधुर समरस्ता से भरा है सब कुछ आज की पार्टी खूब रहेगी दो तारीक वाली पार्टी पर भी यही रंग पहनोंगी उसने सोचा बस दो दिन और है हरी मखमली घास पर जहां तहां चिपे नीले बल्प और वैसी ही सौपनिल महीन नीली साड़ी तभी अनिल ने आकर गंधराज के दो फूल उसके जूड़े में लगा दिये बोला पूरी बात अब बनी उसे गंधराज पसंद नहीं न जाने क्यों उसकी तीवर मीठी गंध में मृत्तु की बास आती है एक बार सोचा जूड़े से निकाल दे पर हात बालों तक जाकर रुख गए बहुत कभी कभी अनिलैसी रोमांटिक हरकत करता है फूल वहीं छोड़ वह धीमे से मुस्करा दी तैयार होकर बाहर निकली तो बुद्धन सामने पड़ गया अच्छा हुआ बुद्धन तुम आ गए उसने कहा लौन की घास तर्तीप से काट दो उसकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि मा के चीतकार के साथ बुद्धन उसके पैरों पर गिर गया छेले यार नहीं मा उसने कहा वह इस्तब्ध खड़ी रह गई टाका दाव मा दाह कोरिबो तभी गाड़ी की चाबी घुमाता अनिल वहां आ पहुँचा क्या हुआ उसने पूँचा इसका लड़का मर गया दोश आरोपते सर में उसने कहा ओहो बहुत बुरा हुआ अनिल ने कहा टाका दाव मा दाह कोरिबो बुद्धन ने दोहराया रुपए मांग रहा है वह बोली पर रुपए तो है नहीं नहीं बीच में अनिल ने कहा मौत में कुछ न कुछ मदद तो करनी ही पड़ेगी फिर बुद्धन से बोला देखो तीस रुपए मैं दे देता हूँ बाकी आसपात से ले लेना ऐसे समय में कोई मना नहीं करेगा बुद्धन रुपए लेकर भगवान से उनके चिरंजीव होने की दुआए मांगता चला गया वह जडवत खड़ी रही हवा का तेज जोका आया और तमाम वातावरन गंधराज की महक से भर गया उसे उबकाई आने लगी अनिल उसकी बाह पकड़कर उसे गाड़ी में बिठला रहा था और कहता जा रहा था ऐसे वक्त में रुपए देने ही पड़ते हैं ना होगा पार्टी में एक डिश कम कर लेंगे उसका स्वर धर्मा भिमान से छलका पड़ रहा था गाड़ी चल पड़ी मौत में आदमी आदमी की मदद नहीं करेगा तो कब करेगा एक ना एक दिन सभी को यह देखना है ना अनिल कहता जा रहा था और उसका मन हो रहा था कि गाड़ी का दर्वाजा खोल कर बाहर कूच जाए उसके स्वर की दम भी साधुता उसका दम घोटे दे रही थी तुम इतनी चुप कैसे हो गई सहसा अनिल का बदला हुआ स्वर सुनाई दिया जानती हो वह कह रहा था तुम आज कितनी सुन्दर लग रही हो गुलाब की ताजी खिली कली सी जिस पर दो बूंद ओस पड़ी हो चौप कर उसने उसकी तरफ देखा यो रसिया की तरह बढ़ा चड़ा कर प्रशंसा करना उसका सभाव नहीं है आज क्या बात है शायद मौसम ही उनमादी है उसने अदा के साथ साड़ी का पलू समारा बाल थप थपाए और मुस्करा दी और बालों से गंधराज के फूल निकाल कर जटके के साथ खिड़की से बाहर फेक दिये तो ये थी कहानी कहानी आपको कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं